कोमल पदार्थ, सॉफ्ट सब्सटेंस, पदार्थ जिन्हें आसानी से दबाया जा सकता है कोमल पदार्थ कहलाते हैं। मतलब ये कि अपने हाथों से जिसको हम आसानी से दबा सकते हैं उन्हें हम क्या कह देंगे? कोमल पदार्थ। जैसे में गीली मिट्टी, गूंथा हुआ आटा, रुई का फाहा, स्पंज का टुकड़ा और रबड़। कुछ रबड़ को हम दबा सकते हैं और कुछ रबड़ को दबा नहीं सकते हैं। कठोर पदार्थ, हार्ड सब्सटेंस, पदार्थ जिन्हें आसानी से नहीं दबाया जा सकता है कठोर पदार्थ कहलाते हैं। जैसे में पत्थर, सूखा मिट्टी, ईंट, लोहा आदि। अगर आपको अंतर लिखने को बोला जाए तो कोमल पदार्थ एक तरफ लिख दीजिएगा और कठोर पदार्थ एक तरफ लिख दीजिएगा, आसानी से नंबर मिल जाएगा। तो I hope आप आसानी से समझ गए होंगे। चलिए मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।